हेलो नाइन्थ क्लास स्टूरेंट्स एक वीडियो एक सवाल और एक नए सवाल के साथ चैप्टर मैंसुरिशन से मैं अभिशेक आपके सामने तो मैंगनबेंस के प्लेटफॉर्म पर हैं एक सवाल कोशिश आपको यह करनी है कि मुझसे पहले आपको देना है जवाब देखिए कोश्चन कितना प्यारा है और एक डिफरेंट वेराइटी आप लोगों के सामने मैं काऊंगा अगर यह सवाल आता है तो दो से तीन मार्क्स डेफिनेटली आपको चैप्टर मैंसुरेशन या हीरोंस फॉर्मूला से देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर आपसे कहा है कि एक ट्राइंगल के जो साइट्स है वो रेशियो में है 12, 17 and 25 यह रेशियो दिया है साइट्स का and its perimeter is 540 cm तो आपके पास एक ट्राइंगल है हमें काम कर लेते हैं एक ट्राइंगल यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं तो यह हमारे पास एक ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल को हम नाम दे देते हैं PQR और यहाँ पर क्योंकि मुझे इसके साइट्स रेशियो में दिये है तो साइट्स आर इन रेशियो साइट्स आर इन को remove करते हैं और word अगर ratio remove करना है तो आपको एक unknown quantity multiply करनी है दिये हुए ratio के अंदर तो अगर मैं x का multiplication 12 17 और 25 के साथ कर दूँ तो यहाँ पे हमारे पास यह pq side हो जाएगी 12x यह हमारे पास हो जाएगा 17x और यह base हम लोग मान लेते हैं 25x हम कुछ भी मान सकते हैं तो 12 17 और 25 का जो ratio दिया था हमने एक unknown quantity यहाँ पर introduce करा दी और इससे फायदा यह मिला कि finally मेरे पास sides आ गही है इस सवाल में अगर आप आगे read करें तो मुझे इसमें perimeter भी दिया है perimeter of our pqrs तो perimeter of triangle pqr is equals to 540 cm यह हमें बोला है perimeter दिया है और perimeter का मतलब हमें पता है कि perimeter एक triangle में या किसी भी figure में perimeter का मतलब है sum of all sides sum of all sides ऐसा figure जहां पे lateral lines है मतलब straight lines है तो straight lines से बना हुआ एक closed figure जिसको हम polygon कहते हैं polygon के अंदर अगर perimeter पूछा है तो perimeter का मतलब sum of all sides होता है clear तो यहां पे अगर मैं देखू तो तीनों sides का sum मतलब therefore 12x plus 17x plus 25x की जो value आई है यही 540 हमें दी है तो यह मैं लिख देता हूँ 540 यह equation आई यहां से फाइदा मिलेगा मुझे क्या कि मुझे वो जो unknown quantity मैं ने ratio में डाली थी उसकी value x की value मिल जाएगी तो यहां पे देखो 12x plus 17x will give you 29x और 29 plus 20 is 49 49 plus 5 49 plus 5 will give you 9 plus 5 is 4 14 तो वन गया तो यहां पे आजाएगा 54x which is equals to 540 और finally x की value आ जाएगी 540 divided by 54 54 और 540 को simplest form में convert करता हूँ तो यहां पे finally मेरी जो x की value आ रही है वो आ रही है 10 x की value क्या ही तो x की value आ रही है 10 उठाओ इस 10 को और इसके sides में डाल दो तो यहां पर हमें मिलेगा therefore side pq is equals to 12x यह 12x आपका हो जाएगा 12 x 10 that is 120 120 cm यह हमारे पास pq की value आ गई clear है और similarly मैं ऐसे ही सारे जवाब दे सकता हूँ तो similarly qr की जो value होगी वो 25 x 10 होगी मतलब 250 cm हो जाएगी clear है और ऐसे ही मैं कहूंगा जो pr की value है यह 17 x 10 हो जाएगी मतलब 170 cm हो जाएगी clear तो देखीगा मैंने sides calculate कर ली और अगर sides calculate हो गई तो इन्होंने आगे मुझे कहा है find its area इस triangle का area बताईए क्या होगा तो देखीए मेरे पास sides है area बताना असान है using heroes formula तो question के second part में आ जाईए second part क्या कह रहा है तो now now using heroes formula अब heroes formula क्या कहता है तो heroes formula कहता है अगर मुझे किसी भी triangle का area calculate करना है तो radical sign के अंदर मतलब square root के अंदर आप semi perimeter को multiply कर दीजिए s minus a s minus b s minus c से where s is equals to what जहाँ पे s क्या है तो s is semi perimeter लिखना जरूरी है ठेक है और a b c क्या है तो a, b, c जो है यह sides of the triangle है measurement of the measurement of sides यह यह चीज आपको समझ आनी चाहिए तो finally यहाँ पर आपने heroes formula का introduction करा दिया ले heroes formula में डलने वाले s की value आपको पता करना ही पड़ेगी आपको question में perimeter दिया है perimeter आपको कितना दिया है 540 दिया है तो perimeter मुझे given है 540 that means यहां से semi perimeter क्या होगा तो therefore semi perimeter की value आएगी perimeter divided by 2 perimeter का half कर देंगे तो semi perimeter आजाएगा clear है तो यह value हमारे पास आएगी 2 2 times 4 2 7 times 14 and 0 270 cm यह हमारा semi perimeter आया now area is equals to the area क्या आएगा देखेगा root के अंदर मैं लिख रहा हूँ the root के अंदर हम लिख देते हैं यहां पर अगर मैं space का यहां use करता हूँ proper तरीके से तो यहां पर area आएगा आपका root of 270 multiplied with 270 minus यह sides 120 next bracket मैं आएगा 270 minus 250 next bracket मैं आएगा 270 minus यहां पर 270 minus कितना 170 clear है तो यह आपने यहां पर कर दिया है solve चलिए तो अब हम यहां पर इस तरीके से थोड़ा सा partition कर लेते हैं so that हमे space मिल जाए तो area आपका आजाएगा root of 270 को हम लिख सकते है 27 into 10 multiplied with 270 minus 20 270 मैं से अगर 120 गए तो यहां पर 70 मैं से 20 गए यह बचेगा 50 और यहां पर 150 तो इसको हम लिख सकते है 15 into 10 multiplied with 270 मैं से 250 गए तो बचेंगे 20 मतलब 2 into 10 again multiplied with 270 मैं से 170 गए तो यहां पर बचेगा 10 into 10 hundred clear है देखिए मैंने split कर दिया 10 की कितने factors आ रहे हैं तो एक pair यह आ रहा है दूसर पेर यह आ रहा है तो यहां पर एक तो दो 10 को हम भार निकाल लेते हैं अब बच्चा क्या तो आप देखीगा यहां पर एक 10 यहां से बाहर आया और एक 10 यहां से बाहर ब्रैकेट के अंदर बचेगा मतलब रैडिकल साइन के अंदर बचेगा 27 into 10 तो 27 into 10 मतलब मैं कह सकता हूं 3 into 3 into 9 into 3 is 27 और 10 को मैं लिख सकता हूं 2 into 5 clear है यह 15 को मैं लिख सकता हूं 3 into 5 clear तो देखीगा क्या क्या बचा तो 27 into 10 into 15 बचा और एक 2 और बचा है तो यह जो एक 2 और बचा है इसको मैं लिख देता हूं into 2 clear तो यहां पर देखिए अगर आप ध्यान से देखे तो यहां पर यह यह चीज़े बची है तो एक काम करते हैं 10 into 10 is 100 multiplied with एक pair यहां बन रहा है एक 5 का pair यहां बन रहा है एक 3 का pair बन रहा है एक 2 का pair बन रहा है proper तरीके से radical symbol आट रहा है यह बहार आजाएगा तो 3 into 3 into 2 into 5 और इसका जवाब आ जाएगा 100 multiplied with 3 into 3 is 9 9 into 10 is 90 और 90 into 100 is 9,000 तो यहाँ पर यह हमारा आ जाएगा 9,000 एरिया किस में चल रहा था एरिया तो एरिया की यूनिट चल रही थी सेंटीमीटर में हम कहेंगे यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा यह फाइनली आपका एरिया निकल के आ गया इस ट्राइंगल के लिए कितना निकल के आया तो एरिया निकल के आ रहा है 9,000 100 multiplied with 9 is 900 और 900 multiplied with 10 is 9,000 यूनिट क्या है सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आपका वो ही चलना चाहिए जो कोशन में दिया हुआ है दन तो यहाँ पर finally हम लोगों ने solve कर लिया एक कोशन जो कि मुझे लगता था दो से तीन मार्क्स का चैप्टर मैंसूरेशन से important variety आपको देखने को मिल सकती है तो Magnebrains के platform पे एक सवाल एक वीडियो में वो भी different varieties आप लोगों को त्यारी कराई जा रही है school exam, school test की बने रही है Magnebrains के साथ वीडियो को like और subscribe करना मत भूलिएगा clear और यहाँ पे मैं आपको बताओ कि अगर आप चाहते हैं Magnebrains की booklets पाना जहाँ पे हमने mcqs, most important questions mock touch papers आपको available कराएं है तो आप चल्दी निचे description box में जाएए यहाँ पे आपको एक link क्लिक करनी है उस link के थुरू आपको मिलेगा form form fill up करिए Magnebrains की team आएगी आपके contact में और आपको hard copies और e-books यहाँ पर Magnebrains की तरह से provide कर दी जाएंगी तो चलिए बने रहे हैं Magnebrains के साथ मिलते हैं next सवाल में तब तक के लिए राम राम बाई बाई और टेक केर